गाइस ये है बजाज Pulsar N150। अगर आप 2024 में इस बाइक को खरीदने वाले हैं दोस्तों तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाली है, क्योंकि आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ इस बाइक का और मैं आपको बताऊंगा कि ये माइलेज कितना देती है, इसका ऑन रोड प्राइस क्या है और सबसे इंपॉर्टेंट कि इसमें कौन-कौन से नए फीचर्स देखने को मिल जाने वाले हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये बाइक जो है आपका स्पोर्टी लुक के साथ साथ यहाँ पर माइलेज भी काफ़ी अच्छा निकाल कर देने वाली है। और अगर मैं बात करूँ इसके अट्रैक्शंस की तो भाई सबसे पहला अट्रैक्शन मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो मीटर कंसोल मिलने वाला है काफ़ी अट्रैक्टिव है, जो कि आपका एनालॉग और डिजिटल दोनों है। और दूसरा इसका अट्रैक्शन है इसका हेडलैम्प, जो कि प्रोजेक्टर हेडलैम्प है। भाई यहाँ पर प्रोजेक्टर हेडलैम्प आपको देखने को मिल जाने वाला है। साथ ही इसके साथ आपको ऊपर की तरफ पायलट लैम्प देखने को मिल जाते हैं बोथ साइड गाइस, आप देख सकते हैं। वहीं इसमें ऊपर की तरफ आपको डुअल टोन कलर में स्टिकर्स बोथ साइड देखने को गाइस मिल जाने वाला है। अब बात करते हैं इसके अगले अट्रैक्शन की, तो वो है इसका एग्जॉस्ट। गाइस यहाँ पर फुट पैक्स के नीचे आपको एग्जॉस्ट देखने को मिल जाता है। इसके साइड में कोई भी एग्जॉस्ट नहीं लगा रहेगा, जिसकी वजह से बाइक का जो लुक है दोनों तरफ से एक जैसे दिखने वाला है। फिर से आते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल की तरफ। अगर मैं बात करूं इसके फ्रंट प्रोफाइल की गाइस, यहाँ पर आपको नंबर प्लेट के लिए स्पेस मिलता है। साथ ही जो इंडिकेटर वो नॉच में आता है और हैलोजन वाले इंडिकेटर आपको देखने को गाइस मिल जाने वाले हैं। अब आते हैं इसके सस्पेंशन की तरफ, तो भाई यहाँ जो फ्रंट में आपको सस्पेंशन मिलता है वो आपको टेलीस्कोपिक मिलेगा, 31 एम एम का टेलीस्कोपिक। मडगार्ड यहाँ पे डुअल टोन कलर में मिलेगा, साथ ही कुछ ग्राफिक्स मडगार्ड के ऊपर भी देखने को मिल जाते हैं। साइड में आपको एबीएस का एक स्टिकर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जो सस्पेंशन दिया है भाई, सस्पेंशन के साइड में रिफ्लेक्टर आपको देखने को मिल जाता है। अगर मैं इसकी ब्रेकिंग सिस्टम की बात करूं तो यहाँ पर जो आपको ब्रेक मिलने वाला है भाई, यहाँ पर 260 एम एम का डिस्क ब्रेक और साथ ही सिंगल चैनल एबीएस का सपोर्ट भी आपको इसमें देखने को मिल जाता है। इसके एलॉय व्हील के साइड में आपको डुअल टोन कलर में स्टिकर देखने को गाइस मिल जाने वाला है। और अगर मैं बात करूं इसके टायर की, तो फ्रंट में आपको एमआरएफ का 90 90 17 का ट्यूबलेस टायर देखने को गाइस मिल जाने वाला है। आ जाते हैं इसके साइड प्रोफाइल की तरफ। दोस्तों इसका जो फ्यूल टैंक का काउल है उसके ऊपर आपको थोड़े से ग्राफिक्स देखने को गाइस मिल जाने वाले हैं और साथ ही यहाँ पर आपको Pulsar का क्रोम ट्रीटमेंट के साथ एक लोगो देखने को मिल जाता है। साथ ही काउल में अगर हम नीचे की तरफ आएँ तो यहाँ पर आपको दोस्तों थोड़े से ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं। साथ ही नीचे की तरफ आपको डुअल टोन कलर में स्टिकर देखने को मिल जाता है। काफ़ी एरोडायनामिक इसका लुक है, बहुत ही अट्रैक्टिव गाइस देख सकते हैं। अगर मैं फ्यूल टैंक देखूं तो यहाँ पर भी थोड़ा सा ग्राफिक्स आपको देखने को मिलता है। ई ट्वेंटी वाला फ्यूल अपडेट आपको इसमें देखने को मिल जाता है। साथ ही यहाँ पर आप यूएसबी कनेक्टिविटी के साथ आप अपने मोबाइल वगैरह को चार्ज कर पाएंगे गाइस, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। साथ ही यहाँ का आप डिज़ाइन अगर आप देख पाएंगे तो यहाँ ब्लैक कार्बन का डिज़ाइन थोड़ा सा देखने को मिल जाता है। अगर मैं भाई बात करूँ इसके साइड मिरर की, तो जो साइड मिरर है काफ़ी स्पोर्टी लुक के साथ आता है, जो बाइक के लुक को काफ़ी इन्हेंस कर रहा है और ब्लैक मैट में है। और यहाँ पे जो लीवर है वो भी ब्लैक मैट में काफ़ी अच्छी ग्रिप के साथ आता है। साइड में मेटल का थोड़ा सा पार्ट देखने को मिलता है। दोस्तों यहाँ पर इंजन किल स्विच आपको मिल जाती है।
ये आपका जो है इंजन स्टार्ट बटन है। साथ ही अगर मैं मीटर कंसोल की बात करूं तो यहाँ पर आपको डिजिटल मीटर कंसोल देखने को मिल जाने वाला है, जहाँ पर आपको ये देख रहे हैं बैटरी की लाइट है, यहाँ पर आपको एबीएस की लाइट और ये आपको न्यूट्रल का सिग्नल देखने को मिल जाता है। दोस्तों मैं अगर बताऊं कि यहाँ पर आप देख पाएंगे स्पीडोमीटर, यहाँ पर आप टाइम देख पाएंगे, साथ ही आप देख पाएंगे कि आपकी बाइक जो है किस गियर में है और आप फ्यूल चेक कर पाएंगे भाई कि आपकी बाइक में फ्यूल कितना है। तो ये सारी चीज़ें आप देख पाएंगे। अगर मैं इसकी की की बात करूं तो भाई इसका जो की है वो इसका लुक कुछ इस तरह है, आप देख सकते हैं। और मैं आ जाता हूं इसकी हैंडल बार की तरफ। हैंडल बार आपको मैट ब्लैक में एलन की वाले पेज से इसको यहाँ पर फिक्स किया गया है। बहुत ही स्पोर्टी सा लुक है इसका। अगर मैं लेफ्ट हैंडल बार की बात करूँ भाई तो यहाँ पर जो पास का स्विच है आगे की तरफ आपको देखने को मिल जाने वाला है। साथ ही यहाँ पर आपको लो बीम हाई बीम का बटन देखने को मिल जाता है। ये है इसका इंडिकेटर का बटन गाइज। और साथ ही आप देख सकते हैं जो कि डिस्प्ले में इंडिकेट होगा जब आप इसको प्रेस करेंगे। और मैं आपको दिखा दूं भाई कि यहाँ रेयर में भी जो यहाँ पे इंडिकेटर है वो आपको हैलोजन वाले ही मिल जाने वाले हैं। और इंडिकेटर वाले बटन के ठीक नीचे आपको हॉर्न का बटन मिल जाता है। तो भाई ये है इसके हॉर्न का साउंड। इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पे आपको 14 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। साथ ही सिंगल सीट के साथ आती है भाई। यहाँ पर आपको सीट की जो कुशनिंग है काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाने वाली है। ग्रैब हैंडल इसमें ब्लैक कलर का आपको पतला सा देखने को मिल जाता है। साइड बॉडी पैनल पे भी थोड़े से ग्राफिक्स डुअल टोन कलर में आपको देखने को मिल जाते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपको n150 का स्टिकर देखने को मिल जाता है। अब आते हैं इसकी साइड बॉडी पैनल की तरफ दोस्तों, तो यहाँ पे साइड बॉडी पैनल में डुअल टोन कलर देखने को मिल जाता है भाई। यहाँ पर ब्लैक और यहाँ पर सिल्वर के कॉम्बिनेशन में बनाया गया है जो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक देता है। फुट पैक्स की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो फुट पैक्स आपको मिलते हैं वो फोल्डेबल है, ऊपर की तरफ आपको फोल्ड कर सकते हैं इसको। और अगर मैं इसके गियर की बात करूँ तो भाई यहाँ पर जो गियर है वो 5 स्पीड गियर आपको इसमें देखने को मिल जाने वाले हैं। यहाँ पर आपको क्रैश गार्ड देखने को मिल जाता है गाइज, और जो रेयर फुट पैक्स है वो भी आपको यहाँ फोल्डेबल देखने को मिल जाते हैं। इसमें आपको इसके रेयर टायर के ऊपर टायर हगर देखने को गाइज मिल जाने वाला है। साथ ही आपको मड फ्लैप भी इसमें देखने को मिल जाता है। अगर हम बात करें इसके टायर की तो जो इसका रेयर टायर है वो 120 80 17 का ट्यूबलेस टायर जो कि काफ़ी ज़्यादा चौड़ा है, आप देख सकते हैं दोस्तों, देखने को मिल जाता है। साथ ही अगर मैं बात करूं यहाँ पे आपको सारी गार्ड देखने को मिल जाता है। चैन कवर दोस्तों यहाँ पे आपको ओपन टाइप का मिलता है जो कि प्लास्टिक का है, आप देख पाएंगे। और अगर मैं इसके रेयर सस्पेंशन की बात करूँ भाई तो यहाँ पे आपको एडजस्टेबल मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को रेयर में मिल जाने वाला है। अब आ जाते हैं गाइस इसके रेयर प्रोफाइल की तरफ, तो जो इसकी टेल लैंप है आप देख सकते हैं काफ़ी अट्रैक्टिव लुक है इसके टेल लैंप का। और जो आपको यहाँ पे इंडिकेटर मिलने वाले हैं भाई वो आपको हैलोजन वाले इंडिकेटर बोथ साइड देखने को मिल जाने वाले हैं। साथ ही दोस्तों मैं बता दूं कि यहाँ पर आपको नंबर प्लेट के नीचे विजिबिलिटी के लिए लाइट मिल जाती है, यहाँ पर आप नंबर प्लेट लगा पाएंगे।
तो गाइज अब आ जाते हैं इस बाइक के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यानी कि इसके इंजन की तरफ। अगर हम इसके इंजन की तरफ देखते हैं तो यहाँ नीचे की तरफ आपको एक काउल देखने को मिल जाता है दोस्तों, जो कि डुअल टोन कलर में है। इसके काउल पर भी थोड़े से ग्राफिक्स मिल जाते हैं। साथ ही यहाँ पर आपको बजाज का लोगो देखने को मिल जाता है और इसमें आपको किक भी मिल जाती है भाई, ये काफ़ी अच्छी बात है। तो अगर मैं बात करूँ दोस्तों इसके इंजन की, तो यहाँ पर आपको एक सौ उनचास दशमलव अड़सठ सीसी का इंजन देखने को मिल जाता है। साथ ही इस इंजन का जो पावर है वो दस दशमलव छाछठ किलो वाट आठ हज़ार पाँच सौ आर पी एम पे जनरेट करता है। इसमें आपको मैक्सिमम टॉर्क तेरह दशमलव पाँच न्यूटन मीटर का छः हज़ार आर पी एम पे मिल जाने वाला है दोस्तों। अगर मैं बात करूं दोस्तों इसके डायमेंशन की, तो यहाँ पे आपको सीट हाइट मिलेगी सात सौ नब्बे एम एम और इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो एक सौ पैंसठ एम एम का है। कर्ब वेट की बात करें तो इसका कर्ब वेट एक सौ पैंतालीस किलो है दोस्तों। यहाँ पे सिंगल सीट आपको मिल जाने वाली इस बाइक में। और मैं आपको बता दूं दोस्तों कि मैं ये वीडियो बना रहा हूं प्रयागराज से, और प्रयागराज में यूनाइटेड बजाज का शोरूम है जो कि सिविल लाइंस में सिचुएटेड है। गाइस मैं ये वीडियो वहां से बना रहा हूं। अगर आप प्रयागराज से इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप शोरूम में विजिट कर सकते हैं और साथ ही इस बाइक का जो है टेस्ट ड्राइव ले सकते हैं। भाई मैं आपको बता दूं कि जो बाइक है वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक के साथ आती है। साथ ही इस बाइक के बारे में आपकी क्या राय है, हमें आप अपनी राय ज़रूर बताइए गाइस, हमें इंतज़ार रहेगा आपकी राय का। तो वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा भाई, भूलिएगा नहीं। तो मिलते हैं फिर से ऐसे ही वीडियो के साथ गाइज अपने नेक्स्ट वीडियो में। तो guys see you, please keep watching and keep watching my channel. Thank you so much guys.